किसान भायों दलहनी फसलों की एक खासियत ये है कि ये वातावरण से नाइट्रोजन लेकर मिट्टी में अवशोसित कर देती है इतना ही नहीं ये फसले जब परिपक्व होने के बाद काटी जाती है तो इन से जढ़ कर गिरी पत्तियां भी मिट्टी में मिलकर उनकी उर्वरा शक्ति बढ़ाती है रहिर की फसल यह कोई भी जब हमारी दलाहिनी फसल जो होती है उसको जब हमारे किशान भई खेत में लगाते हैं तो ऑशिक कारण मुख्रूप से बढ़ती है पहला कारण है कि जितना वो हमारे फसल जो मिट्टी से नाइट्रोजन लेती है कहीं उतना वो वातावरण से नाइट्रोजन को जमा कर देती है मिट्टी में पहला कारण दूसरा कारण है कि जब हम दलाहिनी फसल को काटते हैं अपने खेत में परिपक होने के बाद तो हम अपने प्रधेश में दलहनी और तेलहनी फस्रावskन की खेती से छोटे किसान भी जुड़े हुए हैं इनके लिए महहंगे नकीने उर्वरकों का प्रयोग अपनी खेती में करना संभाओन नहीं हो पाता है। यदि वैसे किसान सब्सक्राइबालत उनकी की प्रश्रिक खेती करें तो वे बाहरी उर्वरकों के प्रयोग से बहुत हद तक बच सकते हैं। इसे क्या होता है। तो इस प्रकार से पोशक तत्यों का थोड़ा समावेश तो होता है। लेकिन तो आनायद में और उत्पादन में को कोई नूट्राप है माइक्रोनुटर्ण करना ही किसान भायों दलहनी और तेलहनी फसनों से अच्छा उतपादन देने के लिए इसकी खेती में शुरुआज से ही ध्यान देने की आविश्यक्ता हूती है इसके लिए ये जरूरी है कि किसान भाई ज्यादा उत्पादन देने वाले बीज का चयन करें फिर मिट्टी जाच कराने के बाद ही उर्वरकों का प्रबंधन करें किसान भाईयों को सबसे बड़ा हमारा सुझाओ यही है कि पहली तो ये पोशक तत्व का प्रबंधन करनते हैं किसी भी क्राप में तो पहले वो बीज तो अच्छा ले आते हैं लेकिन उस बीज के बारे मुनको यह जानना चाहिए कि हम इसका उत्पादन च्छमता क्या है जि जितना फसल अउसेश हमारा खेत खलिहान में छोड़ देते हैं उसको वो खेत में इनकार्पोरेट कर दे मिला दे चाहे वो सड़ा करके चाहे वो सीधे मल्चिंग करके तो उससे क्या है कि मार्को न्यूटेंट जो हमारा सुझ पोशक्तत्त है उसकी कमी नहीं होगी क्योंक इस तरह से यदि दलहनी और तेलहनी फसलों के पोशक्तत्तों का प्रवंधन हम वैज्ञानिक के मार्क दर्शन पर करें तो निश्चित तोर पर हम इनका अच्छा उत्पादन ले सकते हैं और अपनी आमदनी बढ़हा सकते हैं